अब अब फिर वो गए हैं, फिर आ जाएंगे, कौन जानता है। कौन आर rjd को तो बढ़ाया है हमने, सींचा हमने।
तो sadhu yadav का भी उसमें
असल में है क्या कि वहाँ कोई अनुभवी लोग नहीं है। असल में असल में है, पहले ही हमने कहा कि पार्टी के अंदर कोई ढंग का लोग नहीं है।
बढ़ोतरी
मतलब अब एक साल बचा हुआ है, बारह तेरह महीना बचा हुआ है चुनाव का, तो अपना पार्टियां सब उसमें उथल पुथल होते रहती है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अभी आ, कल आरक्षण वाला जो चल रहा था उसमें भी तो देखा गया कि कहाँ कोई सरकार तो कोई डिसीजन लिया नहीं है।
हम्म,
पिछली गवर्नमेंट थी, सरकार थी, तो कहाँ कोई फैसला आपस लेते थे, लेकिन इस इस बार जो फैसला आपस ले रहे हैं एक ही कारण है कि संख्या बल घट गया है।
हम्म, हम्म। नमस्कार, आप news4nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। हमारे साथ बात करने के लिए हैं पूर्व सांसद sadhu yadav। इन दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आखिरकार क्यों अपने फैसले को वापस ले रहे हैं? देखा जाए तो छः महीना पहले जो भी वो, वो, अ, फैसले लेते थे वह उस पर वो अडिग रहते थे। क्या उन्हें यह लग रहा है कि अगर हम कुछ फैसले, अ, स्वीकार करते हैं तो सरकार गिरने की नौबत आएगी?
संख्या बल में गिरावट के कारण ऐसा फैसला प्रधानमंत्री जी ले रहे हैं।
हम्म,
ये पिछले जब पिछली गवर्नमेंट थी, सरकार थी, तो कहाँ कोई फैसला आपस लेते थे, लेकिन इस इस बार जो फैसला आपस ले रहे हैं एक ही कारण है कि संख्या बल घट गया है, जिसके कारण वो बैक हो रहा है।
हम्म, हम्म। उनको नुकसान होगा।
कहाँ कोई फैसला अभी किसी प्रकार का प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया गया है। अभी आ, कल आरक्षण वाला जो चल रहा था उसमें भी तो देखा गया कि कहाँ कोई सरकार तो कोई डिसीजन लिया नहीं है।
हम्म,
भारत सरकार ने कोई डिसीजन नहीं लिया। तो कोर्ट ने कहा है कि इस पर विचार कर सकती है सरकार, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी के लोग उसका अपना अपना काम कर रहे हैं।
हम्म,
सभी पॉलिटिकल पार्टी अपना उस काम में लगी हुई है।
हम्म,
बाकी कहाँ कोई, कोई न सरकार कुछ किया है। वो तो कोर्ट का एक मतलब कोर्ट ने कहा है कि ऐसा हो सकता है, किया भी जा सकता है। अब चुनावी वर्ष है, मतलब अब एक साल बचा हुआ है, बारह तेरह महीना बचा हुआ है चुनाव का, तो अपना पार्टियां सब उसमें उथल पुथल होते रहती है।
हम्म, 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 हम्म।
हाँ, ये कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। इधर से उधर से सब जगह से लोग आना जाना शुरू कर देते हैं, अपना अपना गोटी लोग सेट करते रहता है।
tejashwi yadav, अ, अभी जिस तरह से क्राइम को लेकर बोल रहे हैं, उन्होंने कहा कि bihar में अपराध चरम पर है, मुख्यमंत्री nitish kumar सिर्फ बेचारे बन के रह गए हैं bihar में।
अब अब उन लोग का क्या रिश्ता है नहीं है, आप समझ रहे रहे हैं कि कभी वो चाचा बोलते हैं, कभी वो भतीजा बोलते हैं, कभी बोलते हैं कि इन्हीं को चलाना है, कभी वो, तो ये लोग का क्या मतलब भीतर का क्या मामला है तो वही दोनों आदमी बता सकते हैं, तीसरा आदमी क्या जानेगा।
अ, एक, एक सवाल यह भी है कि अभी, अ, अ, हाल के दिनों में देखा जाए तो, अ, tejashwi yadav भ्रमण पर भी निकले, लेकिन जो चीज़ें नेता प्रतिपक्ष में होनी चाहिए क्या उन सब
असल में है क्या कि वहाँ कोई अनुभवी लोग नहीं है।
अगर कोई है भी तो अपना स्वार्थ के चक्कर में लोग वहाँ भटक रहे हैं। तो कोई बाहरी है और कोई इधर का भी है तो सब अपना अपना स्वार्थ में लोग लगा हुआ है। ना तेजस्वी के छवि से मतलब है, ना तेजस्वी के पार्टी से मतलब है। अपना निजी सौदा, निजी फ़ायदा के लिए लोग जो हैं वो गलत गलत राय दे करके करा रहे हैं। उस लाइन पर कोई काम नहीं कर रहा है। उस लाइन पर rjd के लोग कोई काम नहीं कर रहे हैं। जिनकी कोई हैसियत नहीं थी, जिनकी कोई अजूद नहीं थी, वैसे वैसे लोग पार्टी के सलाहकार बने हैं, सिपालकार बने हैं। वो लोगों के हाथ में कमान है, कोई प्रवक्ता है जो माने पूरा नीचे से ऊपर तक ले उसका वही हाल है। तो ऐसे ऐसे लोग हैं जो पार्टी का कोई साख बढ़ नहीं रहा है, साख दिन पर दिन घट रहा है।
निश्चित तौर पे पुराने साथी भी लालू प्रसाद यादव से जो है वो सब छोड़ रहे हैं,
अब पुराने साथी लोग हटते जा रहे हैं, पुराने साथी लोग हटते जा रहे हैं, छोड़ते जा रहे हैं, तो कोई ना कोई कमी होगी।
इससे तो नुकसान तो होगा ना।
हाँ, नुकसान होगा, नुकसान तो निश्चित होगा, नहीं होने का कहाँ सवाल है।
2025 के चुनाव को कैसे देख रहे हैं? क्या नीतीश कुमार
अभी समय आने दीजिए तो इस पर भी बहस होगी और बात करेंगे, बताएंगे, हम अपने अनुभव के हिसाब से बता देंगे।
अब
तो हम पॉलिटिकल लोग हैं ना, हम पॉलिटिकल लोग हैं और पॉलिटिकल लोगों का काम क्या है?
रखेंगे और, और फिर से चुनाव
जनता का सेवा करना। तो फिर हम अब जनता के सेवा में तो हैं ही, लगातार है, कोई मतलब कहीं गैप तो रहा नहीं, हम लगातार हैं जनता के सेवा में चुनाव में।
तो नए अंदाज में, तो नए अंदाज में फिर से, तो नए अंदाज में फिर से sadhu yadav को देखा, देखे
अब फिर हाँ आएंगे, हाँ आएंगे।
फिर से नीतीश कुमार का लेकर के क्या राय है?
अब नीतीश जी के बारे में अब हम इसमें क्या बोलेंगे, हम तो पहले ही बोल दिया कि चाचा भतीजा का क्या रिश्ता है, वो लोग कब अलग हो जाएगा, कब सट जाएगा, कोई जानता है?
हम्म, तो क्या 25 में वापस आ सकते हैं क्या?
अब ये हम कैसे बोलेंगे, ये हम कैसे, हम कोनो भविष्यवाणी वक्ता नहीं ना है ये हम बत...
लग रहा है कि एनडीए में सब कुछ ठीक चल रहा है bihar में,
अब ठीक चल रहा है नहीं चल रहा है, हमसे तो बेसी आप ही लोगों को अनुभव है।
लेकिन नहीं, sadhu yadav को सारी चीज़ें पता होती है,
वो तो हमको है, लेकिन अनुभव तो ज़्यादा मीडिया के लोगों को है। मीडिया के लोग दिन भर इधर उधर घूम रहे हैं, इसलिए पता है।
लेकिन फिर भी क्या लग रहा है बीजेपी के साथ नीतीश कुमार, नीतीश कुमार के साथ बीजेपी का अच्छा चल रहा है संबंध,
अब क्या है बीजेपी के साथ है, अब कब क्या किसके साथ है, कौन गोटी बैठ जाएगा कोई नहीं जानता है। सब आदमी लगा हुआ है अपना अपना फेरा में।
जो बढ़ोतरी हुई,
असल में, असल में है, पहले ही हमने कहा कि पार्टी के अंदर कोई ढंग का लोग नहीं है जो गाइड कर सके, इसलिए गाइड नहीं मिलने के कारण भी बहुत सारा चीज़ हवा में तैर रहा है। अभी हम कैसे बताएंगे, हम तो 2009 से अलग हैं, हमको ना आना है ना जाना है, ना कोई बात है ना चीज़, तो हम कैसे बताएंगे किन के कारण ना किन के कारण नहीं हो रहा है।
लेकिन आज, आज बरगद की तरह बढ़ा rjd, तो sadhu yadav का भी उसमें।
तो आर, rjd को तो बढ़ाया है हमने, सींचा हमने, लेकिन हम कहाँ हैं आप बताइए। वही हाल है कि जो पुराने साथी हैं, पुराने साथी सब धीरे धीरे साइड हो रहे हैं।
अच्छा, एक सवाल है कि कांग्रेस अपने शासनकाल को स्वर्णिम काल बताया है, अभी फिर वर्तमान में जो परिस्थिति है उसको उसको देख के क्या लग रहा है?
अभी देखिए कांग्रेस का जहाँ तक सवाल है, कांग्रेस बहुत आगे चला गया है, पीछे से तो अभी बहुत आगे चला गया है और देश के लोग कांग्रेस की तरफ ही देख रहे हैं।
हम्म, हम्म। अब देखे होंगे कि निर्दलीय जो भी अभी उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतर रहे हैं, उनका परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर रहा, चाहे रुपौली रुपौली भी देख लिया जाए या फिर
तो बिल्कुल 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 ये बात सत्य है कि कांग्रेस के तरफ लोग देख रहे हैं और कांग्रेस भी लोगों के तरफ देख रही है।
तो क्या इसी इसी नए अंदाज में sadhu yadav भी मैदान में उतरेंगे?
देखिए, देश में दो ही पार्टी है ना, बीजेपी है नहीं तो कांग्रेस है, बाकी कांग्रेस का अलायंस है और नहीं तो बीजेपी का अलायंस है। यही में ना जनता भटक रही है और कहाँ जनता जा रही है। जनता की तो ये पार था वो पार। अब पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टी के पॉलिटिकल नेता हैं श्याम जी, मंत्री रहे, एमएलए रहे, अब वो किस कारण से इस्तीफा दिए हैं उनको मालूम होगा और पार्टी के लोग जानता होगा।
उन्होंने कहा कि ये लोग शतरंज खेलते जा रहे थे और हम बस मोह, हम मोहरा बनते चले गए, हम तो भावनाओं में बहते चले गए।
अब, अब फिर वो गए हैं, फिर आ जाएंगे, कौन जानता है कौन कहाँ चल जा रहा है, फिर चला रहा है तो हो ही रहा है।
उन्होंने यह भी कहा कि अब rjd में कोई सुनता नहीं है, पहले वाली बातें नहीं, नहीं रही।
ठीक है, तो वो लोग का आपसी वो लोग का मामला है ना, इसमें हम क्या बोलेंगे, हम तो rjd में है नहीं कि बोलेंगे।
शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था पूर्व सांसद sadhu yadav का। इस पर बस इतना ही। बने रहिए news4nation के साथ। धन्यवाद।